सो दोस्तों क्या हाल है सभी के, आज के एकदम से न्यू एंड फ्रेश वीडियो के साथ स्वागत करता हूं। अब से इस तरह का वीडियो हमेशा चैनल पर आते हुए रहेगी। अब यहां पर बात करने वाले हैं आज के वीडियो में ना कि आप कैसे किसी भी एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में डायल पैड में हाइड कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ गाइस, आपको मैं सबसे पहले लेके चलता हूँ। तो आप लोग यहाँ पर देखो, आपको नॉर्मल free fire और free fire देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं free fire सर्च करता हूँ, जैसे ही free fire सर्च करूँगा तो यहाँ पर free fire देखने को नहीं मिल रही है। मतलब जो है हमारे पास जो है यहाँ पर free fire है वो देखने को नहीं मिल रही है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख लो। यहाँ पर मैं आपको अच्छे से दिखा दे रहा हूँ, देख सकते हो यहाँ पर free fire जो है, free fire का नामो निशान आपको देखने को नहीं मिल रही है। तो अब यहाँ पर बात आती है कि कैसे आप नॉर्मल free fire या फिर आप किसी भी ऐप को कैसे हाइड कर सकते हो, वो भी डायल पैड में। तो कुछ नहीं करना गाइज, आपको यहाँ पर चले जाना है और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने मैंने जैसे ही टाइप किया और यहाँ पर देख सकते हो जो जो मैंने एप्लीकेशन हाइड किया था वो एप्लीकेशन देखने को मिल चुका है। यहाँ पर देख लो free fire और free fire मैक्स दोनों है, तो मतलब यहाँ पर से आप लोग खेल सकते हो। मैं देखो ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ दोस्त, कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि फोन बच्चे को देते हैं या फिर किसी दोस्त को देते हैं, तो भाई लग जाते हैं free fire वगैरह खेलने में या फिर कुछ और करने में, आपके सिक्योरिटी के साथ छेड़खानी करने में। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने इस वाले वीडियो को बनाया है, जहां पर इस तरीके को फॉलो करके आप किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हो और कोई भी दोस्त जो है आपका किसी भी एप्लीकेशन को नहीं ढूंढ सकता दोस्तों। जी हाँ, कितना भी ट्राई कर ले नहीं ढूंढ सकता। चलिए मैं आपको प्ले स्टोर में लेकर चलता हूँ। तो प्ले स्टोर में यहाँ पर मैं free fire सर्च करता हूँ, तो free fire जैसे ही सर्च करूंगा तो यहाँ पर देखने को मिलेगा प्ले स्टोर के अंदर। बाकी जो है आपको फोन के अंदर कोई भी चीज आपको जो है जो आपने हाइड किया है वो शो करते हुए देखने को नहीं मिलेगा। तो कैसे आप इस चीज को हाइड कर सकते हो वो चीज मैं आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करने का तरीका, वो भी डायल पैड में दोस्तों। जी हाँ, जैसे कि आपको क्या करना है, नंबर, आपको क्या करना है, नंबर डालना है। ओके, तो चलिए यहाँ पर मैं दोबारा से नंबर डालता हूँ, हच वन टू थ्री हच। जैसे ही डालूंगा तो यहाँ पर देख सकते हो फिर से जो है free fire जो भी आप एप्लीकेशन हाइड करोगे वो आपको देखने को मिल जाएगी। तो कैसे आप एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हो वो चीज़ आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। बिल्कुल आसान तरीका दोस्त, और कोई भी दोस्त नए होंगे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया होगा दोस्तों के। तो आपको कुछ नहीं करना गाइज, आपको अपने फोन में चले जाना है। अगर आपके फोन में ये वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तब वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं आपको दूसरा भी तरीका बताने वाला हूँ दोस्तों के। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने फोन में। फोन में आने के बाद कुछ नहीं करना गाइस, जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ उस तरीके को आपको फॉलो करना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले सेटिंग में चले जाना है। ओके, सबसे पहले क्या करना है, सेटिंग के अंदर आपको चले जाना है दोस्तों। ओके, सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको सीधा सा नीचे चले आना है। नीचे आओगे ना तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के नाम से। आप लोग यहाँ पर देख लो, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, lock screen password, face, fingerprints, privacy password. तो आपको इसमें से क्या करना है वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ। तो इसमें से आपको चौथा वाला सेलेक्ट करना है प्राइवेसी पासवर्ड जो आपको देखने को मिल रहा है ना, प्राइवेसी पासवर्ड आपको सेलेक्ट करना है। जैसे ही सेलेक्ट करोगे तो आपसे पूछा जाएगा आप कौन सा लॉक रखना चाहते हो, तो यहाँ पर नंबरिक अल्फाबेट जो भी आप रखना चाहते हो रख लेना। चलिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, पैटर्न रख लेता हूँ। ओके, तो पैटर्न में यहाँ पर ये वाला पैटर्न लगा दिया। ओके, तो आपको भी इस तरह से पैटर्न लगा देना है, जो भी आपका मन हो लगा देना। और बाकी यहाँ पर सिक्योरिटी रीजन है तो आप यहाँ पर देख लेना दोस्तों, आप जो भी यहाँ पर सर रखना चाहते हो रख लेना, जो भी आप यहाँ पर चाहते हो आप रख लेना दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर मैं चलिए यहाँ पर लिख देता हूँ गया। ओके ना, तो यहाँ पर मैंने गया लिख दिया। उसके बाद यहाँ पर ये चीज़ सेलेक्ट कर लिया। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर आ जाओगे दोस्त, यहाँ आप डायरेक्ट यहाँ पर चले आओगे। पासवर्ड डालने के बाद पैटर्न आप जो भी डालोगे आप डायरेक्ट यहाँ पर चले आओगे। यहाँ पर आने के बाद नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा हाइड ऐप। जी हाँ, नीचे में एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो हाइड ऐप पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप हाइड ऐप पर क्लिक करोगे तो आप डायरेक्ट यहाँ पे चले आओगे। यहाँ पर आने के बाद जो भी एप्लीकेशन हाइड करना है दोस्तों, जी हाँ, जो भी आप एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हो, क्या करना है ना, जैसे कि अमेजन दोस्तों। ओके, चलिए यहाँ पर पहले नंबर पर अमेजन देखने को मिल रहा है और मैं इधर लेके चलता हूँ तो देख सकते हो अमेजन जो है यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर मैं फ्रंट पर डालता हूँ तो अमेजन अभी क्लियर मेरे को दिखाई दे रहा है। ओके, तो अमेजन को मैं क्या करना चाहता हूँ, हाइड करना चाहता हूँ। तो हाइड करने के लिए क्या करना, हाइड ऐप वाले ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पर आने के बाद जो भी आपको एप्लीकेशन हाइड करना है, free Fire करना है, कुछ भी करना है, तो आपको क्या करना है, उस एप्लीकेशन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही सेलेक्ट करोगे तो आपको सेटिंग लिखा हुआ नजर आएगा, तो सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद एक्सेस कोड, आप कौन सा कोड डायल पैड में डालोगे तो आपको खुल जाए, तो आपको हैच डालना है। हैच डालने के बाद आप चाहो तो पाँच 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 उसके बाद हैच डाल सकते हो। इस तरह से आपको यहाँ पर पासवर्ड डाल देना, जो भी आपकी मर्जी हो। बस यहाँ पर क्या है ना कि आपको हैच लिखा हुआ जरूर होना चाहिए, आप जो भी मर्जी हो आप कर लेना। इतना करने के बाद कुछ नहीं करना। ऊपर में आपको सही वाले ऑप्शन पर देखने को मिलेगा, तो आपको क्या करना है, सही वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे डन पर आप लोग क्लिक करना है। डन पर क्लिक करोगे ना तो आपका काम हो चुका है। और पासवर्ड याद रखना। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ ना, सारे चीज को यहाँ पर क्या कर देता हूँ, यहाँ पर देखो गाइज मैंने इतने सारे ऐप्स को क्या किया, यहाँ पर हाइड कर दिया। ओके, यहाँ पर हाइड कर दिया। अब करने के बाद मैं बीच वाले बटन पर क्लिक करता हूँ। बीच वाले बटन पर क्लिक किया और जो मैंने अमेजन को यहाँ पर रखा था, अमेजन यहाँ पर गायब हो चुका है। और यहाँ पर आकर मैंने अमेजन सर्च करता हूँ, ए अमेजन। ओके, अमेजन जैसे ही सर्च करूंगा तो अमेजन नाम का कोई भी एप्लीकेशन देखने को नहीं मिला है। तो गाइज आप इस तरीके से जो है किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हो दोस्तों। दोबारा मैं आपको यही वाला स्टेप करके बताता हूँ। तो कुछ नहीं करना गाइज, आपको सेटिंग में चले जाना है। सबसे पहले सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको प्राइवेसी, यहाँ पर पासवर्ड और सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो यहाँ पर चले आना पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में। अब यहाँ पर प्राइवेसी पासवर्ड है तो प्राइवेसी पासवर्ड पर आप लोगों को क्लिक करना और जो आपने नंबर या फिर पैटर्न बनाया था उसे आपको डाल देना है।
डालने के बाद यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर हाइड ऐप का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, नीचे में एक हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो हाइड ऐप पर क्लियर से आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर से आप लोग जो है किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हो, चलिए यहाँ पर मैं अमेजन को अब अनहाइड करना चाहता हूँ, तो अमेजन पर मैंने क्लिक किया और अनहाइड क्लिक, अगर ऐसे रहेगा ना तो ऑन रहेगा तो मतलब समझ जाना कि एप्लीकेशन हाइड हो चुका है, और ऐसे कर दिया मतलब समझ जाना कि आपका एप्लीकेशन जो है अनहाइड हो चुका है। अब यहाँ पर मैं अमेजन लेके चलता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो अमेजन जो है ऊपर में आ चुका है गाइस। ओके, अमेजन जो है ऊपर में आ चुका है। अब यहाँ पर दूसरा सेटिंग क्या बताता हूँ दोस्त, यहाँ पर इतना काम कर लोगे, आपको अगर पासवर्ड चेंज करना होगा तो क्या करना है, तो इसके लिए कुछ करना नहीं है दोस्त। ऊपर में सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको चेंज एक्सेस कोड है तो चेंज एक्सेस कोड पर क्लिक करना, और जो पहले वाला आपका पासवर्ड था ना, आपको यहाँ पर एक्सेस कोड पहले वाला पासवर्ड या फिर आप नया पासवर्ड भी डाल सकते हो। चलिए यहाँ पर मैं नया पासवर्ड डालता हूँ। नया पासवर्ड डालने के बाद डायरेक्ट इतना करोगे आपका काम हो चुका है। अब मेरा जो है यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ, यहाँ पर लेके जाने के बाद ब्लर करता हूँ। इसके बाद मैं जो अभी पासवर्ड डाला वो यहाँ पर वन टू थ्री हच जैसे ही डालूंगा जो हाइड किया है आपने एप्लीकेशन ना यहाँ पर आ जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। मतलब इस तरीके से जो है आप किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हो। और अगर आप इसे बंद करना चाहते हो तो सीधी सी बात है, बंद करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपको ऊपर में क्या करना है गाइस, आपको डायरेक्ट यहीं पर चले आना है प्राइवेसी पासवर्ड में। यहाँ पर आने के बाद दोबारा से आपको ये डालना है, ये डालने के बाद टर्न ऑफ पासवर्ड पर क्लिक करना, टर्न ऑफ पर क्लिक करना और आपने जो डाला था इस पर क्लिक करना, आपका हो चुका है। मतलब आपका जितना भी एप्लीकेशन हाइड था वो सारा एप्लीकेशन अनहाइड हो चुका है। तो इस तरह से आप तो एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हो, अनहाइड कर सकते हो, वो भी डायल पैड की मदद से। तो ये जो ट्रिक है ना Realme के फ़ोन में आसान तरीके से काम कर जाएगा, आप लोग कर लेना। अगर आपका फ़ोन दूसरा कंपनी का है तो नीचे कंपनी का नाम लिख देना, आप जो भी कंपनी का फ़ोन यूज करते हो नीचे कंपनी का फ़ोन लिख देना। मैं आगे वीडियो लाने का ट्राई करूंगा, कल के दिन में या परसों के दिन में आपको वीडियो पक्का बना कर दे दूंगा। बस आपको अपने फ़ोन का नाम लिखना है, कौन सा कंपनी आप लोग यूज कर रहे हो, जिससे कि मैं आपको दूसरा तरीका बता दूंगा। अगर आपका Realme का फ़ोन है तो आप लोग जाकर इस तरीके को फॉलो कर लो, काफ़ी बेस्ट तरीका है, जिससे कि आपका दोस्त या फिर कोई भी बच्चे वगैरह आपके फ़ोन में गेम वगैरह नहीं खेल पाएंगे। ओके, तो फिलहाल जो भी तरीका था मैंने आपको बता दिया। बाकी मिलते हैं नए वीडियो के साथ। टेक केयर दोस्तों, धन्यवाद। तो सब्सक्राइब कर देना जिसने नहीं किया होगा, सब्सक्राइब कर देगा। Love you guys, thanks for watching, take care दोस्तों, सब्सक्राइब कर दो यार प्लीज।